रितमबरा प्रग्या का मतलब है कि आप ध्वनी और आकार के बीच के संबंध को देख पा रहे हैं। भारती शास्त्री संगीत में उन्होंने ध्वनी की इस क्षमता को कुछ हैसाथ तक हो जा है कि वो अपनी इच्छा नुसार कोई भी मूड पैदा कर सकते हैं। अगर आप बस ऐसे बैठें तो रितमबरा प्रग्या पैदा हो जाएगी। आपके साथ जबरदस चीजे होंगी। बूद का एक विशेश आयाम होता है जिसे रितमबरा प्रग्या कहते हैं। रितमबरा प्रग्या प्रग्या मतलब है बूद। रितमबरा प्रग्या यानि रितमबरा प्रग्या का अर्थ है कि आप ध्वनी और आकार के बीच के संबंध को देख पा रहे हैं। हम शायद आप में से कई लोगों के साथ इस पर बात कर चुके हैं। यदि आप किसी ध्वनी को ओसिलो स्कोप जैसे ध्वनी मापने वाले उपकरण में फीड करते हैं, तो हर एक ध्वनी एक आकार या एक पैटर्न बनाती है. आज ये बात सभी जानते हैं कि हर एक ध्वनी का एक अलग पैटर्न होता है. काफी शांदार प्रयोग किये जा चुके हैं. लेकिन सबसे आसान ये होगा, अगर आप सिर्फ एक धातू की शीट लें और एक, मान लीजे एक, इसके नीचे एक स्पीकर रखें और एक खास प्रकार की ध्वनी बजाएं. अगर आप उस पर कुछ हलके दाने, जैसे रेत या कुछ और रखें, तो आप देखेंगे, वो दाने एक विशेश तरह से खुद को व्यवस्तित कर लेंगे. या अगर आपके पास एक अच्छा टोनोमीटर है, जहां आप हर्ट्स को कंट्रोल कर सकें, तो बिलकुल अलग पैटर्न बनेंगे. नहीं तो, आपको ये करने की ज़रूरत नहीं है. मुझे लगता है कि यदि आप इंटरनेट पर देखें, तो मुझे यखीन है कि इस तरह के कई प्रयोक होंगे, जहां आप देख सकेंगे, हर तरह की ध्वनी के लिए अलग आकार उभरते हैं. तो हर ध्वनी के साथ एक आकार जुड़ा होता है. इसी प्रकार हर एक आकार के साथ एक ध्वनी जुड़ी होती है. अब ये कैसे पता करें? प्रश्नी ये उठता है. कैसे पता करें कि कौन सा आकार सही है मेरा मतलब है एक खास प्रकार की ध्वनी को आकरशित करता है या एक निश्चित प्रकार की ध्वनी को दर्शाता है बोध के इस आयाम को रितंबरा प्रग्या कहते हैं बिना किसी प्रिष्ट भूमी के, इसके बारे में बात करने से, ये थोड़ा मजाकिया बन जाएगा, क्योंकि जरूरी समझ के बिना, अचानक अगर मैं किसी नई चीज़ के बारे में बात करूँ, इसका कोई मतलब नहीं रह जाएगा. आईए इसे ऐसे समझते हैं, अगर आप संगीत सुनते हों, बात संगीत में मौजूद शब्दों की नहीं है, मान लीजे कि आपके वल आवाज या एक वाद्दे अंत्र सुनते हैं, क्या आपने देखा है कि अलग-अलग ध्वनियां आपके उपर अलग-अलग असर डालती है एक खास ध्वनी आप में प्रेम की भावना लाती है, दूसरी ध्वनी आपको शान्ती देती है, कुछ ध्वनियां चाती हैं कि आप जूम उठें, अलग-अलग चीज़ें सिस्टम पर तरह-तरह के असर डालती है, भले ही आप एक जागरुट शोता ना भी हों, फिर भी ऐस हो सकता है, कहीं कोई लए बद्ध संगीत बजा रहा है, लोक संगीत या मान लीजे की रॉक म्यूजिक चल रहा है, आप वास्ताव में नहीं सुन रहे हैं, आप बैठ कर अकबार पढ़ रहे हैं या कुछ और कर रहे हैं, शरीर हिलना चाता है, ये पहला संकेत की इनरत्य कर करना चाता है, भारती शास्त्री संगीत में उन्हें ध्वनी की इस ख्रमता को कुछ इस हद तक हो जा है, कि वो अपनी इच्छा से कोई भी मूड बना सकते हैं, इसका कुछ अनुभव करने के लिए, अगर आप संगीत सरल चीज है, इसमें कोई जोखिम नहीं है, आपको ऐसा संगीत सुनना चाहिए, जिसमें शब्द ना हो, इसका मतलब ये नहीं है, कि आप लिफ्ट वाला संगीत सुनने लगें, उस तरह का नहीं, कुछ लोग ध्वनियों के विभिन्न स्तरों की खोच कर रहे हैं, चीजों को व्यक्त करने के विभिन्न तरीके, जिसम कि आप ध्वनी पर आधारित संगीत सुनें, जिसमें ज्यादा शब्द ना हो, तो कुछ हद तक आप इस पर अपनी पकड़ बना पाएंगे, इसे करने का एक बहतर तरीका ये होगा, कि इसमें खास मंत्र हों, लेकिन ये तकनी की रूप से सही होना चाहिए, संगीत को भी तकनी की रूप से सही होना चाहिए, लेकिन ये आपकी समस्या नहीं है, ये संगीत कार की समस्या है, आप बस सुनें, शास्त्री संगीत में तकनी की रूप से सही होने के लिए सालों साल लग सकते हैं, पर आप मंत्र काफी आसानी से सीख जाएंगे, क्योंकि मंत्र सिर्फ को आपने सुंदर्ता को नजर अंदास कर दिया है और केवल तकनीक को देख रहे हैं, यह उस हर्थ में आसान है। यदि आप इसे करना चाहते हैं यह करते हैं पर इसके लिए भी एक स्थर्के ध्यान की जरूरत हैं, में नहीं تو सबसे अच्छा तरीका ये है कि अगर आप स्थिर बैठना सीख जाएं, बिल्कुल स्थिर, आपके भीतर सब कुछ स्थिर हो जाएं, अगर आप बिल्कुल स्थिर बैठना सीख जाएं, कुछ भी करने की कोशिश किये बिना, कुछ सुनने की कोशिश किये बिना, ध्यान करने की कोश कोशिश किये बिना भगवान या शैतान या कुछ और सोचने की कोशिश किये बिना बस ऐसे ही अगर आप बस बैठ पाएं तो रितंबरा प्रज्या पैदा हो जाएगी एक और तरीका जिससे आप ध्वनियों और इसके गुण का बोध पा सकते हैं वो है अगर आप ऐसी जगह ढूंट पाएं जहां मशीनों की आवाजें ना हो और आपका फोन टिंग टिंग ना करें चुप चाप अगर आप पेडों हवा पानी की आवाजें सुन पाएं सिर्फ प्राकृतिक ध्वनिया अगर आप सिर्फ परियाप ध्यान दें आपके साथ अद्भुत चीजें होंग अगर आप पता नहीं अब वो वहाँ है कि नहीं शायद वो अब वैसा नहीं रह गया है यह जंगल भी बनाया गया है कई बार में दक्षन भारती आपको पता है उष्ण कटी बंधी वर्शावनों में रहा हूँ सबसे अधिक मैं वहाँ लगभग तेईस दिन था मैं लगभग तेईस दिन के लिए जंगलों में रहा अकेले उन दिनों कोई मदद नहीं होती थी कोई सेलफोन नहीं थे और यहां तक कि टॉर्च की रोशनी भी नहीं थी और चौथे दिन मेरे पास जो खाना था वो खत्म हो गया इसलिए मैं जंगल के सहारे जिया लगभग आठवे दिन तक मैंने मैंने अपनी जैकेट और अपनी हाधी कमीज खो दी क्योंकि कुछ जानवरों ने मेरा पीछा किया कुछ ऐसा हुआ मेरे पास हाधी शर्ट और पैंट थी और मैं चलता रहा अब ये हाथियों वाला बाग वाला देश है मैंने बाग, तेन दुआ, हाथी, सभी प्रकार के जंगली भैसे, तमाम तरह के जानवर देखे बहुत करीब से देखे पर आखिर में अगर मैं पीछे मुड़ कर देखूं कि मुझ पर सबसे बड़ा असर किसका पड़ा वो थे कीडे नहीं, नहीं, वो अमेरिका में टिक्स की तरह नहीं है वो हमें काटते नहीं वर्शावनों में, रातों में जो और्केस्ट्रा चलता रहता है हे भगवान ये अब विश्वस्नी है और उनकी टाइमिंग हर रोस रात के सवादों का मतलब है कि एक ग्रूप रुखता है और दूसरा शुरू हो जाता है सच में, उनके समाई के समज हर दिन उसी समय ठीक उसी पल एक ग्रूप रुख जाएगा दूसरा ग्रूप शुरू होगा और आप नहीं जानते कि वो किस बारे में बात कर रहे है वो जरूर कुछ ऐसी बात कर रहे है जिसे आप कतई नहीं जानते वो सिर्फ बेवकूफ आवाजे नहीं निकाल रहे है इसलिए अगर आप बस वहां बैठ कर सुने, सुने, सुने और सुने तो धीरे धीरे आप ध्यान देने लगते हैं कि इसका एक पैटर्न और एक संगठन है जो किसी भी मानव सिंफ़नी से कहीं अधिक बड़ा है जिसे आप पा सकते हैं कहीं ज्यादा जटिल और कहीं अधिक तीवर इसलिए अगर आप सुने तो बस सुनना, सुनना, सुनना सब कुछ सुनना सीखे मतलब ये कि आपको बात नहीं करनी है आप समझे बस सुने आपको कुछ-कुछ समझ में आएगा कि ध्वनी और आकार कैसे संबंधित है लेकिन अगर आप इस पर शोद करना चाहते हैं तो एक अलग तरह की भागिदारी ज़रूरी है पर हर चीज के लिए एक आगर ध्यान होना चाहिए क्या जरूरी है क्या जरूरी नहीं ये मत सोचिए जो कुछ भी सामने आए उसे सुनना चाहिए ये बहुत जरूरी है क्या जरूरी है